Hello guys, welcome to the YouTube channel Gyankosh Centre Of Learning. बात करते हैं 8 अप्रैल 2024 के करंट अफेयर की, जो कि एग्जाम्स में आ सकते हैं। पहला है पॉलिसी रेट एक्सचेंज 2024। तो rbi ने अपनी पॉलिसी रेट को थोड़ा मॉडिफाई किया है। मॉडिफाई इन द सेंस कि 7 सालों से एक ही रेट को लेके आए हैं, जो कि है reporate 6.5, और ये 2018 से लेके अभी तक इतना ही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। इस रेट को मेंटेन करता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जो कि rbi के अंतर्गत आती है, और वही पॉलिसी रेट्स को डिसाइड करती है। इसमें जो वोटिंग हुई थी वो फाइव इज टू वन से जीती गई है, 5 मेजोरिटी थी, एक अगेंस्ट था, 6 मेंबर ऑफ एमपीसी कमेटी के तहत, जिसे हेड करते हैं rbi गवर्नर शक्तिकांत दास। अगला बात करते हैं इलेक्ट्रोसिफेलोग्राम 100 साल। तो ईसीजी की बात हो रही है बेसिकली। तो 2024 जो है इसे मार्क किया है centennial of discovery of EEG, ठीक। इलेक्ट्रोएंसीफेलोग्राम दो चीज़ें होती है, एक होता है ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, एक होता है ईईजी इलेक्ट्रोएंसीफेलोग्राम। तो ये उसके लिए एक रिमार्केबल ईयर है by German psychiatrist Hans Berger, ठीक। ये एक क्रूशियल टूल है ब्रेन की अंडरस्टैंडिंग के लिए। अब होता है क्या, जैसे आप न्यूरो प्रॉब्लम से जूझ रहे हो तो आपके सिर पे लगाई जाती है कई सारी तारें और उसे चेक किया जाता है कि आपका ब्रेन किस तरह से बिहेव कर रहा है। तो ये एक रिकॉर्डिंग है ब्रेन एक्टिविटी की, जो कि डिटेक्ट करता है ब्रेन में एबनॉर्मेलिटीज़ को, कि ब्रेन का कौन सा हिस्सा काम नहीं कर रहा है, कहाँ पे दिक्कत है या कौन सा डिसऑर्डर है, ठीक। नेक्स्ट प्रोजेक्ट आकाश तीर। प्रोजेक्ट आकाश तीर की अगर बात करेंगे तो इंडियन आर्मी का एक प्रोजेक्ट है, ठीक, जो कि एयर डिफेंस कैपेबिलिटी को दर्शाएगा। तो ये एक कटिंग एज इनिशिएटिव है ऑटोमेट एयर डिफेंस के लिए, कंट्रोल करने के लिए, बेसिकली डिजिटाइज करने के लिए जो भी इंडियन आर्मी की डिफेंस कैपेबिलिटीज है उसको, ठीक। इसे कंट्रोल किया जा सकता है ground based air defence weapon system के द्वारा, ठीक। बनाया जा रहा है, डेवलप किया जा रहा है Bharat electronics limited Atmanirbhar Bharat initiative के तहत। अगला world anti doping agency. Anti doping होती है जैसे आप खेल कूद में भाग ले रहे हो तो आपकी कैपेबिलिटी के अनुसार आप कुछ ड्रग्स लेते हो खुद को थोड़ा बेहतर बनाने के लिए, उसको डोपिंग कहते हैं। एंटी डोपिंग होती है उसके अगेंस्ट जो पार्टी होती है वो। तो इंडिया एक कंट्री आई है जिसमें highest percentage of doping offender पाए गए हैं 2022 से लेके अभी तक द्वारा वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के, ठीक। वाडा, वाडा को इस्टेब्लिश किया गया था 1999 में इंटरनेशनल इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंट एजेंसी के तौर पे डोपिंग फ्री स्पोर्ट्स के लिए, ठीक। तो क्वेश्चन आ सकता है कौन सी हाईएस्ट परसेंटेज वाली डोपिंग, डोपिंग ऑफेंडर कंट्री है, वो है भारत।
ठीक, वाडा का रो, रोल होता है स्पोर्ट्स को कायदे सिस्टम से चलाना, ठीक, उसमें कोई भी चीटिंग्स ना हो, कोई भी आदमी बूस्ट होने के लिए, बूस्टअप होने के लिए डोपिंग ना करे। ठीक, इसे पहली बार इस्तेमाल किया गया था 1998 के समर ओलंपिक्स में द्वारा इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। और पहला जो टेस्ट किया गया था जिसमें कोई प्राणी ग्रसित पाया गया था इससे, मतलब वो था 2 से 4 फरवरी 1999 में Lausanne declaration on doping in sport में। ठीक, next strategies, strategic forces command, तो डीआरडीओ की है। न्यू जनरेशन बैलिस्टिक मिसाइल जो है अग्नि प्राइम, ठीक, उसकी सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट कर दी, की जा चुकी है स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के द्वारा डीआरडीओ के साथ मिलके। इसे सम कभी-कभी कहा भी जाता है, एसएफसी को कहा जाता है स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर कमांड भी, ठीक, जो कि भारत की न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी है, एनसीए है। ठीक, इसे बनाया गया था 2003 में। जो इसका कमांडर इन चीफ होता है वो सीनियर ऑफिसर होता है, जो कि एज ए लीडर काम करता है इनमें। पूरे pdf के लिए आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं इस पूरी डिटेल्स को देखने के लिए, जो कि पेपर में आ सकती है। इसमें आर्मी, एयरफोर्स, नेवी तीनों के ऑफिसर्स डिप्यूटेड होते हैं। ठीक, कमांडर इन चीफ जो होता है वो 3 स्टार जनरल, जनरल होता है, ठीक, जो कि तीनों सर्विसेज में से कोई भी एक प्राणी अपॉइंट किया जाता है। अगला वर्ल्ड हेल्थ डे 2024, तो पिछले कल 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे था। ठीक, इसकी एम है अवेयरनेस फैलाना ग्लोबल हेल्थ इश्यूज़ के लिए और लोगों को हेल्दी होने के लिए एनकरेज करना। इसकी ओरिजिन है 1948 से, जब पहली बारी फर्स्ट हेल्थ असेंबली ऑर्गेनाइज की गई थी। ठीक, वर्ल्ड हेल्थ डे 1950 से मनाया जाता है इन रियल। इस बार की थीम की बात करेंगे तो माई हेल्थ माई राइट, ये इस बार की थीम है। कुछ पैरामीटर्स हैं यहाँ पे, education, information, drinking water, cleaning air, ये सब ज़रूरी होते हैं हेल्थ के पर्सपेक्टिव से। Exchange traded currency derivative RBI, तो rbi ने पोस्टपोन किया है इम्प्लीमेंटेशन ऑफ नए नॉर्म जो भी वो बना रहा है ईटीसीडी के तहत के लिए, exchange trade currency derivative markets के लिए। ठीक, rbi बोलता है कि इसको अभी नहीं करेंगे, इसको कुछ टाइम बाद करेंगे। ये होता है अंदर under foreign exchange management act 1999, उसके अंतर्गत किया जाता है, जिसमें सिंगल लिमिट 100 मिलियन की रखी जाती है डॉलर्स में।
ठीक। नेक्स्ट सिएरा लियोन डिक्लेरेशन है नेशनल इमरजेंसी। तो ये देश में नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की जा चुकी है। ये एक ट्रॉपिकल कंट्री है वेस्ट अफ्रीका में, जिसका बॉर्डर टच होता है गिनिया से, लिबेरिया लिबेरिया से और अटलांटिक ओशियन से। ठीक। नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करने की वजह थी rising use of synthetic drug kush. Kush का इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा था ड्रग का, इसीलिए। ठीक। पास में जो इसके रिवर है वो है राकोल रिवर, ताइया ताइयाई रिवर, मोआ रिवर और सेवा रिवर। इसको कॉलोनाइज किया था 1787 में लोगों के द्वारा, और इसके आ, कुछ और ग्रुप्स भी है, नोवा स्कोशिया 72 में, जमाइका 1800 में। ठीक। सायरा लियोन जो है ये इंडिपेंडेंट हुई थी यूके से 1961 में। ठीक। तो ये ड्रग्स के लिए अपनी नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर चुका है। अगला अग्निबान सॉर्टेड लॉन्च पोस्टपोन। तो अग्निकुल का जो लॉन्च होना था अग्नि अग्निबार अग्निबान सो शॉर्टेड का, उसको पोस्टपोन किया जा चुका है। सॉर्टेड का फुल फॉर्म है सब ऑर्बिटल टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर। ये सिंगल स्टेज लॉन्च व्हीकल है। ठीक, अग्निलाइट इंजन से चलेगा जो, और ये दुनिया का पहला three D printed semi cryogenic rocket engine है, थ्री डी प्रिंटेड। ठीक, इसे लॉन्च किया जाना था लॉन्च पैड वन से, ए एल पी वन, जो कि है श्रीहरिकोटा स्पेस पोर्ट में प्राइवेट वाला। ठीक, इसकी कैपेसिटी सौ के जी तक पेलोड ले जाने की, हाइट 700 किलोमीटर तक ऊपर ले जा सकता है और मास 1400 किलोमीटर तक का लेके जा सकता है। केरोसिन से ये बर्न होगा लिक्विड ऑक्सीजन के साथ मिलके। ठीक, नेक्स्ट चांगपा ट्राइब, ये ट्राइब वाले क्वेश्चंस पेपर में आते हैं, जो भी रिसेंट ट्राइब्स है वो सब। तो चांगपा ट्राइब क्या है, ये एक सेमी नोमेडिक पीपल है जो भेड़ भूड़ चारते हैं वो, जो कि लद्दाख के साउथ ईस्ट पार्ट में पाए जाते हैं, चांगथांग प्लेट्यू में। ठीक, ये तिब्बतन से अपनी लिंग्विस्टिक और कल्चरल एफिनिटी शेयर करते हैं। ठीक, तिब्बतन बुद्धिज्म को ये फॉलो करते हैं। हाई एल्टीट्यूड पास्टरलिस्ट होते हैं बेसिकली, और ये याक की स्किन को यूज़ करते हैं जिसे रेबो कहते हैं। ठीक, मोस्ट केसेस में दलाई लामा होते हैं और जो नोमेडिक लाइफ में रहते हैं उनको फैल्फा कहते हैं। ठीक, जो सेटल डाउन हो जाते हैं फिक्स लोकेशन उन्हें फैंग पा कहते हैं। ये दोनों चीज़ें पेपर में पूछी जा सकती हैं, इसको देख लेना। जो पश्मीना फाइबर है और जो चांगरा कोट का कैपरा हिरकस है वो सब इन्हीं के द्वारा यूज़ किया जाता है, मतलब फाइन क्वालिटी के जो गोट हेयर है वो इन्हीं के पास से आते हैं। Next Nimmu Padam Darcha road in Ladakh. तो इस रोड की कनेक्टिविटी को इम्प्रूव किया जा रहा है द्वारा B R O border road organisation. ठीक, निमू पदम दारचा रोड जो है वो लिंक बिटवीन है भारत की टेरिटरी लद्दाख और हिमाचल प्रदेश के बीच का। तो ये हिमाचल एलाइड और एच पी ए एस के पेपर्स में भी आ सकता है क्वेश्चन।
सबके लिए ज़रूरी है। ये झांसकर रेंज में मौजूद है, जो कि हिमाचल और लद्दाख को कनेक्ट करती है। ठीक, ये ऑल वेदर रोड बनेगा मनाली से लेकर लेह तक, लद्दाख तक, दारचा निमू के बीच में कारगिल लेह हाईवे को कनेक्ट करके। बी आर ओ बनाएगा इसको। एक ही पास को ये क्रॉस करेगा जो कि है शिनकुन ला पास, सोलह हज़ार पाँच सौ फिफ्टी एट फीट ऊपर। वहाँ पे टनल बनाया जाएगा इनके द्वारा। और ये पहला ऑल वेदर रोड होगा जो कि लद्दाख को कनेक्ट करेगा भारत के दूसरे स्टेट से। तो आज के करंट अफेयर के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day. pdf के लिए डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करें। Bye bye.